तो बच्चों हम पोएम पढ़ चुके थे Whatif मीन्स अगर ऐसा हो जाए तो, जैसा कि हमने पढ़ा था बच्चों कहानी में हमारी जो पोएम है उसमें राइटर हमें बता रही थी कि अगर ऐसा हो जाए तो, अगर मैं स्कूल में गूँगी हो जाऊँ तो, अगर वो स्विमिंग पूल बंद कर दे तो, अगर मेरे कप में कोई जहर मिला दे तो, ठीक है, इस तरह के Whatif जो है उनके दिमाग में चल रहे थे, यानी कुछ वरीज थी, कुछ चिंताएँ दिमाग में चल रही थी, ठीक है। तो आज बच्चों हम उसी पोएम के क्वेश्चन एंड आंसर्स करने वाले हैं, तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए बच्चों, who is the speaker in the poem? Poem में स्पीकर कौन है, कौन बता रहा है? Shel Silverstein the poetess is the speaker in this poem, ठीक है। आगे चलते हैं। सेकंड देखिए, with your partner list out the happenings the speaker is worried about, ठीक है, मतलब आपके क्लासमेट के साथ आपको लिस्ट बनानी है कि स्पीकर जो है वो कौन-कौन सी बातों को लेकर टेंशन में है, चिंता में है, ठीक है, वरीड है। The speaker is worried about the following happenings की कौन-कौन सी चीज़ें होने वाली है, यानी ऐसा हो जाए तो उसके बारे में वो चिंता में है। कौन-कौन सी थी बच्चों, हमने पढ़ा था पोएम में she becomes डम, उन्होंने सोचा था कि अगर मैं गूँगी हो जाऊँ, मैं बोल ही ना पाऊँ। The swimming pool is closed, अगर स्विमिंग पूल बंद हो जाए तो। She fails in the examination, अगर वो परीक्षा में फेल हो जाए तो। She gets bitten up, अगर उनकी पिटाई हो जाए तो। And she gets sick and dies, और अगर वो बीमार हो जाए और अगर वो मर जाती है तो। थर्ड देखते हैं, why do you think she he has worries, can you think of ways to get rid of such worries. आप क्या सोचते हैं कि वो उनकी क्यों चिंताएँ हैं, ठीक है, किस बात की चिंताएँ इतनी। Can you think of ways to get rid, get rid यानी छुटकारा, तो ऐसे कौन से तरीके हैं जिनसे हम इन व्यर्थ की चिंताओं से क्या कर सकते हैं, छुटकारा पा सकते हैं, ठीक है। Most of our worries are born out of baseless fear, कि कुछ जो हमारी चिंताएँ होती है वो ऐसे ही होते हैं, बेसलेस फियर्स होता है, उनका कोई बेस नहीं होता, आधार नहीं होता है बच्चों। With a strong will power, एक दृढ़ इच्छा शक्ति के साथ, and the right positive attitude, एक क्या सकारात्मक रवैये के साथ, ठीक है, एटीट्यूड टू लाइफ, जीवन के प्रति सकारात्मक, ठीक है, रवैये के साथ, one can get rid of such worries, हर कोई क्या, कोई भी क्या कर सकता है, इन ऐसी वरीज से, इन चिंताओं से फ्री हो सकता है, छुटकारा पा सकता है। कहने का मतलब है क्या क्या होना चाहिए, विल पावर होना चाहिए, इच्छा शक्ति होनी चाहिए, पॉजिटिव एटीट्यूड हो, होना चाहिए लाइफ के प्रति, ठीक है, जीवन के प्रति सकारात्मक रवैया होना चाहिए, ठीक है। तो उनके आधार पर यानी उनके बलबूते पे हम क्या कर सकते हैं, ये जो व्यर्थ की चिंताएँ उनसे क्या कर सकते हैं, मुक्ति पा सकते हैं, यानी गेट रिड यानी छुटकारा पा सकते हैं। चलते हैं आगे, फोर्थ देखिए, read the following line, some what ifs crawl inside my ear, can words crawl into ear. जैसा कि हमने पढ़ा था कि कुछ Whatifs अगर ऐसा हो जाए तो मेरे कान में आ गए थे, घुस गए थे, ठीक है।
Can words crawl into ear, क्या शब्द जो है वो इस तरीके से क्रॉल कर सकते हैं कान में? This is an image, क्या है ये? कल्पना ही तो थी बच्चों, ठीक है, कल्पना ही तो थी। The poet is trying to make an image of what she he experiences. वो क्या बता रही है पोइट कि वो ये, ये चीज़ बता रही है कि क्या क्या इमेजिनेशन थी, क्या क्या उनकी कल्पनाएँ थी, क्या क्या उनके एक्सपीरियंसेस थे, क्या क्या अनुभव है, ठीक है। Now with your partner try and list out some more images from the poem. इसी तरीके से इस पोएम में से हमें ये फाइंड आउट करने हैं। देखते हैं answer. We all think in terms of words. बच्चों हम क्या करते हैं, शब्दों में सोचते हैं, ठीक है। We all think in terms of words, सोचते हैं हम बहुत। Our mind remains active all the 24 hours. हमारा जो मस्तिष्क है, हमारा जो दिमाग है, ठीक है, वो 24 घंटे एक्टिव रहता है, ठीक है। It doesn't rest even at night. हमारी बॉडी जो है वो तो रेस्ट लेती है नाइट में, लेकिन हमारा जो माइंड है वो 24 आवर्स एक्टिव रहता है, ठीक है, यानी वो रात में भी एक्टिव रहता है। It is crowded with ideas. इसमें बहुत सारे क्या होते हैं, भीड़ लग जाती है इसी आइडियाज़ के, विचारों की, बहुत स्वीट एंड बीटर, और जो विचार होते हैं वो अच्छे भी होते हैं और गलत भी होते हैं। कहने का मतलब स्वीट यानी वो मीठे, अब यहाँ पे स्वीट का मतलब कि वो अच्छे भी होते हैं, बीटर यानी कड़वे भी होते हैं, यानी नकारात्मक और सकारात्मक है, ठीक है। यहाँ पे स्वीट और बीटर का मीन्स दिया हुआ है कि हमारा जो मस्तिष्क, हमारा जो दिमाग है वो रात में भी सक्रिय रहता है, यानी वो 24 आवर्स क्या रहता है, एक्टिव रहता है, ओके। तो हमारे माइंड में क्या होते हैं, स्वीट और बीटर, कहने का मतलब पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों तरह के थॉट्स आती हैं, ठीक है। तो इस तरीके से ये बताया गया है इसमें। चलें आगे, अब देखिए बच्चों fifth question, in groups of 4 discuss some more what is that you experience in your day to day life and list them out. आपको क्या करना है, कुछ Whatif जो है अपने क्लासमेट के साथ क्या करना है, डिस्कस करना है और इनको कंप्लीट कर लेना है। क्लियर? आई होप आपको पोएम समझ में आ गई होगी बच्चों। तो मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जो भी वर्क मिला आपको वो आप कर लीजिएगा और पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। Thank you.